yaram, बाहर बर्फ़ गिर रही है, लेकिन यहाँ तो बिल्कुल भी सर्दी नहीं है। वो सीढ़ियाँ उतर कर नीचे आई थी, जहाँ शीशे की बड़ी सी दीवार के बाहर बर्फ़ गिर रही थी। वो जल्दी से सीढ़ियाँ चढ़कर वापस बेडरूम में आई और yaram को बताने लगी। yaram ने मुस्कुराकर उसकी एक्साइटमेंट देखी।
मैं तो पहले ही कहता था जब बर्फ़ गिरती है तब ज़्यादा सर्दी नहीं होती। हाँ, लेकिन बर्फ़ गिरने के बाद वो बहुत सर्दी होती है, इसलिए एहतियात ज़रूरी है।
yaram ने उसकी शॉल ठीक से उसे कंधों पर फैलाते हुए कहा। उसने अभी तक रात वाली ही ड्रेस पहन रखी थी।
मैं अभी थोड़ी देर में होटल जाऊंगा और वहाँ से आते हुए तुम्हारे लिए कुछ ड्रेसेस लाऊंगा, और यहाँ पर तुम किसी भी किस्म का ड्रेस पहन सकती हो क्योंकि यहाँ मेरे अलावा और कोई नहीं होगा। हम अगले चार पाँच दिन यहीं रुकेंगे, फिर वापस Dubai जाएंगे।
yaram ने उससे अपने करीब करते हुए बताया। yaram, अगर हम वापस ही जाने वाले थे तो आपने घर यहाँ क्यों ख़रीदा है? rooh ने हैरानगी से पूछा।
क्योंकि हम हर साल यहाँ छुट्टियाँ मनाने आएंगे मेरी जान। अब हर साल हम होटल में तो नहीं रह सकते ना।
yaram ने प्यार से उसके बालों को छेड़ते हुए कहा। yaram, आपके पास क्या बहुत पैसे हैं? वो ठोड़ी के नीचे हाथ रख के पूछने लगी।
हाँ बहुत। क्यों, तुम्हें कुछ चाहिए क्या?
वो मुस्कुराया। मुझे लिपस्टिक लेनी है, rooh ने जल्दी से फरमाइश कर दी। yaram कहकहा लगाकर हंसा।
rooh, तुम लिपस्टिक के लिए मुझसे पूछ रही थी कि मेरे पास कितने पैसे हैं?
इसमें हंसने वाली कौन सी बात है? मेरी आपी के पास बहुत सारी लिपस्टिक्स थी, वो कभी कभी मुझे भी लगाती थी। rooh एक्साइटेड ने बताते हुए कब उसके इतने करीब बैठ गई उसे खुद भी पता न चला। एहसास तब हुआ जब yaram उसे पूरी तरह से घेर चुका था। yaram प्लीज़ छोड़े। rooh का दिल ज़ोर से धड़कने लगा। yaram की कुर्बत में उसका यही हाल होता था। उसने अपना आप छुड़वाने की नाकाम सी कोशिश की जब yaram ने उसके लबों पर अपने होंठ रखकर उसकी मज़ाहमत को नाकाम बना दिया। नहीं, मुझे कहीं नहीं जाना, यहीं रहना है, मुझे भी आराम करना है। rooh ने उसे फैसला सुनाया।
लेकिन rooh, तुम यहाँ कैसे रहोगी? मैं तुम्हें अकेला छोड़कर नहीं जा सकता।
मैं अपने घर में अकेले नहीं रह सकती yaram, कुछ नहीं होगा मुझे। क्या हो गया है आपको? मैं ऊपर रहूंगी प्लीज़, मैं इस वक्त बिल्कुल सफ़र नहीं करना चाहती।
नहीं rooh, यहाँ खतरा है, यहाँ जंगली जानवर हैं, मैं तुम्हें अकेले नहीं छोड़ सकता, ना जाने मुझे कितना वक्त लग जाए।
yaram किसी हाल में उसे अकेला छोड़ने को तैयार ना हुआ। ओहो, मैं बाहर निकलूंगी तो जंगली जानवर आएंगे ना, और वैसे भी जंगली जानवर रात को आते हैं। आज तो इतनी रोशनी है यहाँ। आप प्लीज़ आप जाएं, अगर आप लेट हो जाएंगे तो फिर लेट आएंगे और फिर आते ही मेरी नींद के दुश्मन बन जाएंगे। rooh जल्दी जल्दी बोलती अपनी ज़ुबान दांतों के नीचे दबा गई। उसकी बात सुनकर yaram के डिम्पल नुमाया हुए।
ठीक कह रही हो तुम, जल्दी जाऊंगा तो जल्दी वापस आऊंगा, क्योंकि वापस आके मुझे तुम्हारी नींद का दुश्मन भी बनना है।
वो शरारत से कहता हुआ उठा।
और दरवाज़ा अंदर से ठीक लॉक करो और जब तक मैं ना आऊँ बाहर मत निकलना। यहाँ दूर दूर तक कोई आता जाता नहीं। ख्याल रखना अपना मेरे लिए।
वापस उसका माथा चूमते हुए बोला और बाहर निकल गया। उसके जाने के बाद rooh ने पूरा घर देखा, जो कि वो सुबह ही देख चुकी थी। घर की सेटिंग ठीक नहीं थी, जो कि उससे खुद अपनी मर्ज़ी से करनी थी। थोड़ी देर के घूमने फिरने के बाद उसे पता चला, घर में हर जगह हीटिंग सिस्टम लगा है, जिसकी वजह से घर के अंदर सर्दी नहीं लगती। वो अब समझी थी, yaram के पिछला दरवाज़ा बंद करने के लिए जाते हुए उसे इतनी सर्दी की लग रही थी, तो अंदर आते ही उसे सर्दी क्यों नहीं लगी? ये सच था कि बर्फ़ गिरते हुए इतनी सर्दी नहीं महसूस होती, लेकिन ये भी सच है कि इंसान जितनी सर्दी महसूस करे उसे उतनी सर्दी लगती है। और rooh से ज़्यादा अच्छी तरह से सर्दी कौन महसूस कर सकता था? ये बात yaram बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से समझ चुका था, इसीलिए उससे इस घर में स्पेशली हीटिंग सिस्टम लगवाया था। और अब घूमने के बाद वो टीवी के सामने आ बैठी और फिर थोड़ी ही देर में बोर होके वो अपने बेडरूम में आई। yaram की परफ्यूम और सिगरेट की मिली जुली महक अभी तक कमरे में मौजूद थी। yaram सिगरेट बहुत पीता था और इस चीज़ से rooh को कोई एतराज़ ना था, क्योंकि उसकी बहन तानिया भी अम्मी और बहनों से छुप छुपा कर सिगरेट पीती थी। उसको पता होने के बावजूद उसने ये बात कभी किसी को ना बताई। खैर वो बता भी देती तो वैसे भी कौन उसकी सुनता। वो यही सब सोचते हुए आकर बेड पे लेट गई। वो अब भी अपनी आज की और कल की ज़िंदगी के बारे में सोच रही थी। कितना कुछ बदल चुका था यहाँ आके, कितनी अलग हो चुकी थी उसकी ज़िंदगी। पाकिस्तान में तो उसे खुद के लिए सोचने को भी वक्त ना मिलता था। वहाँ कौन था उसकी परवाह करने वाला, उसको पूछने वाला। वो दिन रात काम करती थी, कोई नहीं था जो उसके बीमार होने पर उसे डॉक्टर के पास लेके जाता। डॉक्टर के पास लेके जाना तो दूर, कोई उसे दवाई तक नहीं ला के देता था। सबके खाने के बाद अगर खाना ख़त्म हो जाता और उसके लिए कुछ ना बचता तो कोई उससे ये नहीं पूछता था कि तुमने रात में खाना खाया या नहीं। और यहाँ कोई था जो उसकी ज़रा सी बात भी कितने गौर से सुनता था, उसकी परवाह करता था, उसके खाना ना खाने पर सौ बार पूछता था। कितनी बदल चुकी थी उसकी ज़िंदगी। yaram उससे मोहब्बत नहीं, इश्क करता था और इस इश्क पे वो ईमान ले आई थी। सोचते सोचते ना जाने कब उसकी आंख लग गई। आंख खुली तो भाई थोड़ा थोड़ा अंधेरा छा चुका था। वक्त देखा तो शाम के तीन बज रहे थे। yaram अभी तक नहीं आए, ये कहाँ रह गए? वो सोचते हुए उठी और खिड़की का पर्दा हटाया। दूर सड़क पर एक आदमी चलता हुआ जा रहा था। उससे कंबल नुमा शॉल से खुद को ढका हुआ था या शायद उससे कोई जैकेट पहन रखा था। हुडी वाला दूर से समझ नहीं आ रहा था। yaram ने तो कहा था यहाँ कोई भी आता जाता नहीं। yaram ने बताया था कि यहाँ दूर दूर तक ना कोई बाजार है और ना ही कोई घर, तो फिर ये आदमी कौन था?
कहीं कोई रास्ता तो नहीं भूल गया। सोचते हुए पर्दा बराबर किया और वापस बेड पर बैठ गई। थोड़ी देर में आदमी को भुलाकर वापस नीचे आ गई। yaram अब तक नहीं आए, फ़ोन भी नहीं लाया अपना, वरना पूछ लेती। चलो टीवी देखती हूँ, उससे सोचा और एक बार फिर से टीवी ऑन करके बैठ गई। yaram को गए हुए तकरीबन ढाई घंटे हो चुके थे। होटल यहाँ से बहुत फासले पर था, इससे तो बेहतर था साथ ही चली जाती। वो सोचते हुए एक बार फिर से टीवी बंद करके कमरे में आ गई। यहाँ खाना बनाने का कोई सामान मौजूद ना था, वरना वो ही बना लेती। yaram ने जाने से पहले उसे ब्रेड खिलाकर चाय पिलाई थी और अब उसे हल्की फुल्की भूख भी महसूस हो रही थी। कमरे में आने के बाद उसे एक बार फिर से yaram के इंतज़ार में सड़क देखने के लिए पर्दा हटाया तो देखा वो आदमी अभी भी वहीं उसी जगह खड़ा है। बाहर बर्फ़ गिरना शुरू हो चुकी थी और वो आदमी अभी तक वहीं खड़ा था। या अल्लाह, ये कैसा आदमी है, इस तरह से बर्फ़ में खड़ा है। यकीनन ये आदमी रास्ता भूल के इस तरफ आ गया है। शायद अब किसी गाड़ी या लिफ्ट का इंतज़ार कर रहा होगा। मुझे इसकी मदद करनी चाहिए, लेकिन ये तो मेरी ज़ुबान समझता ही नहीं। मैं इसे कैसे बताऊं कि वो गलत जगह आया है। उफ, जैसे भी बताऊं, लेकिन मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं इसे सही रास्ता दिखाऊं। rooh ने सोचते हुए अपनी शॉल को ठीक से सर पर लिया और घर से बाहर निकल आई। वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाती उस आदमी की तरफ बढ़ने लगी, लेकिन पास आने पर उसे अजीब सा एहसास होने लगा। उसे लगा जिसके पास वो जा रही है वो इंसान नहीं बल्कि कोई और चीज़ है। लेकिन अब वो उसके बहुत करीब आ चुकी थी और उसकी सोच बिल्कुल ठीक थी। वो इंसान नहीं बल्कि कोई और मखलूक थी। वो चीज़ rooh की मौजूदगी को महसूस कर चुकी थी। rooh ने अपने कदम वहीं रोक लिए। चीज़ पलट कर उसकी तरफ देखने लगी और उसे देखते ही rooh की चीख निकली। yaram ने बिल्कुल ठीक कहा था, यहाँ पे ख़तरनाक और खौफनाक तरीन जानवर है। ना जाने इंसान नुमा दिखने वाली ये कौन सी चीज़ थी जिसके हाथ में किसी जानवर का एक छोटा सा बच्चा और मुंह खून से लथपथ था और अब उसका अगला शिकार rooh थी। ख़तरनाक तरीन जानवर जिसके मुंह और हाथों पर खून लगा था। उसे किसी छोटे से जानवर के जिस्म का कोई हिस्सा अपने हाथों में लिया हुआ था। उसका पूरा जिस्म सफ़ेद था। पीछे से ऐसा लग रहा था जैसे कोई आदमी लंबा सा जंपर पहन के खड़ा है, लेकिन पास आने के बाद पता चला कि ये कोई आदमी नहीं बल्कि एक जानवर है। उसका कद किसी आम आदमी की तरह था, मगर जिस्मानी लिहाज से काफ़ी मोटा था और बिल्कुल आम आदमियों की तरह दो पैरों पर चल रहा था। शक्ल खतरनाक तरीन सुअर जैसी थी। rooh की तो जैसे सांसें थमने लगी। वो खतरनाक जानवर तेज़ी से उसकी तरफ लपका। rooh को लगा कि जैसे वो अपनी आखिरी सांसों के बहुत करीब है, बस कुछ ही देर में उसकी ज़िंदगी ख़त्म होने वाली है।
वो खतरनाक तरीन जानवर उसकी तरफ बढ़ने लगा था और अब कुछ ही लम्हों में उस पर हमला करने वाला था। वो चीख मारती जैसे ही पीछे की तरफ भागने लगी, कोई उसके ऊपर से छलांग लगाता उस खतरनाक जानवर और rooh के बीच आ रुका और अपने हाथ में रखी हुई कोई चीज़ जानवर की गर्दन के अंदर घुसा दी। yaram भागें यहाँ से, चले yaram प्लीज़ चलें यहाँ से। rooh कहते हुए उसका हाथ पकड़कर पीछे की तरफ खींचने की कोशिश कर रही थी, लेकिन rooh के लिए समझना मुश्किल था कि वो जानवर अभी तक पीछे क्यों खड़ा है, उन पर हमला क्यों नहीं कर रहा। rooh ने जब उसे खींचने की कोशिश की तो जानवर भी सात कदम उठा रहा था। चले यहाँ से वरना।
अंदर जाओ rooh.
वो बिना किसी डर के बोला, लेकिन rooh ने उसे खींचना ना छोड़ा। जब rooh ने yaram के हाथ पर खून लगा देखा, वो खून yaram का नहीं बल्कि उस खतरनाक जानवर का था। yaram के हाथ में कोई चीज़ थी जो उस जानवर की गर्दन के अंदर थी और गर्दन से निकलता हुआ खून yaram के हाथ पर गिर रहा था। yaram ने एक झटके से वो चीज़ उसी गर्दन से निकालकर जानवर को धक्का मारा। वो दूर जाकर ज़मीन पर गिरा। खून तेज़ी से उसकी गर्दन से निकल रहा था। yaram चले यहाँ से, rooh ने सहमे हुए अंदाज से कहा।
नहीं, ये जिंदा है। जब तक मैं इसे मार ना दूं नहीं जाऊंगा।
yaram ने एक झटके से उसके हाथ से अपना बाजू छुड़ाया और फिर से उस जानवर की तरफ बढ़ा और फिर उसे करीब बैठकर उसे देखने लगा। वो दर्द से तड़प रहा था। yaram छोड़िए इसे, चले यहाँ से, rooh ने ऊंची आवाज़ से कहा, जबकि yaram अगले ही लम्हे अपने हाथ में पकड़ी हुई चीज़ उसकी गर्दन पर ज़ोर ज़ोर से मारने लगा। जानवर अजीब व गरीब आवाज़ें निकाल रहा था, जिससे rooh और ज़्यादा डर रही थी। yaram बस करें, वो मर चुका है। ग्यारह से बारह बार चाकू उसके जिस्म के अंदर घुसाने के बाद भी yaram को चैन न मिला था।
नहीं rooh, अभी भी जिंदा है।
अजीब जुनूनी अंदाज से बोला और एक बार फिर से अपनी कार्रवाई शुरू कर दी। yaram बस कर दे, वो वैसे भी मर जाएगा, rooh ने एक बार फिर से उसे करीब आकर कहा।
नहीं, इसे मारने का हक सिर्फ मुझे है। इसकी हिम्मत कैसे हुई तुम पर हमला करने की? ये तुम्हें मुझसे दूर लेके जाने वाला था। ये तुम्हें मार देने वाला था rooh. ये मेरा मुजरिम है। मैं इसे ऐसे नहीं छोड़ूंगा।
वो दीवानों की तरह कहता एक बार फिर से चाकू जानवर के जिस्म के अंदर बाहर करना शुरू कर चुका था। अजीब अंदाज था। अब rooh को उससे डर लगने लगा था। वो कैसे किसी की इतनी बेदर्दी से जान ले सकता है? वो उससे कुछ फासले पर उसे देखने लगी। उसके नस नस में yaram का डर गर्दिश कर रहा था। जानवर के जिस्म से हर किस्म की हरकत ख़त्म हो चुकी थी। यकीनन वो मर चुका था, लेकिन yaram अब तक उसे मारे जा रहा था। वो हिम्मत करके उठी और उसके पास आई। yaram अब तो मर गया, अब बस कर दे।
rooh डरते हुए उसके करीब आकर बोली, मगर yaram उसकी बात सुन कहाँ रहा था। उससे तो अपनी कार्रवाई अब तक जारी रखी थी। वो मुसलसल चाकू जानवर को मारे जा रहा था। कहते हैं किसी मुर्दा जिस्म के अंदर से चाकू निकालने के लिए बहुत हिम्मत चाहिए। ना जाने ये हिम्मत yaram कहाँ से ला रहा था, लेकिन उससे ये काम अभी तक रोका नहीं था। मज़ीद ये सब कुछ देखना rooh के बस से बाहर था। जानवर मुकम्मल तौर पर खून से लथपथ और उसका खून पूरी तरह से बर्फ़ पर गिरा हुआ था। वो दीवाना वार उसे मारे जा रहा था। rooh को उसकी दीवानगी से अजीब खौफ आने लगा। rooh वहाँ से उठी और अपने घर की तरफ भाग गई। yaram ने उसे दूर जाते हुए देखा और एक बार फिर से दीवानों की तरह और ज़्यादा गुस्से से उसे मारने लगा।
तुम मेरी rooh को मारने आए थे, मेरी rooh को मुझसे दूर करना चाहते थे। देखो क्या अंजाम हुआ तुम्हारा। कोई भी मेरी rooh को मुझसे दूर करेगा, मैं उसका ऐसा ही हाल करूँगा। rooh बस सिर्फ मेरी है, सिर्फ मेरी। सुना तुमने?
वो चिल्लाते हुए कह रहा था और अपना काम जारी रखा। वो थोड़ी देर के बाद वापस आया तो उसके पूरे कपड़े खून से भरे हुए थे। rooh ज़मीन पर बैठी मुसलसल रो रही थी। वो उसका डर समझकर उसके करीब आया। उसे rooh पर इस तरह से बाहर निकलने पर बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन ये वक्त गुस्सा निकालने का नहीं था, बल्कि rooh को उस डर से बाहर निकालने का था।
तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है rooh, मैं हूं ना तुम्हारे साथ, कुछ नहीं होगा तुम्हें।
अपने हाथ से बहता खून साफ करते हुए yaram उसकी तरफ बढ़ा, जो पूरी तरह से डरी सहमी हुई थी। yaram, आपने उसे, yaram आप ऐसा कैसे क- कर सकते हैं? rooh ने सहमे हुए अंदाज में yaram का हाथ अपने हाथ से दूर हटाने की कोशिश की।
rooh, मैं ऐसा नहीं करता तो वो तुम्हें मार डालता, लेकिन अब तुम्हें घबराने या डरने की ज़रूरत नहीं है। वो जानवर अब तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, तुम्हें उससे डरने की ज़रूरत नहीं है।
मुझे उस जानवर से डर नहीं लग रहा yaram, मुझे आपसे डर, डर, डर लग रहा है। yaram, आपको अंदाज़ा भी है आपने क्या किया है उसके साथ? प्लीज़ मेरे पास मत आए, प्लीज़ मुझसे दूर रहें। rooh कहती हुई तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़कर अंदर से दरवाज़ा बंद कर चुकी थी।
तुम्हें मुझसे डर लग रहा है rooh? मुझसे, अपने yaram से?
दीवाना वार अपने हाथ में लगा खून देखता और फिर दरवाजे की तरफ जो अंदर से बंद था। अपना सारा गुस्सा वो जानवर पर निकाल के आया था। इसी rooh पर गुस्सा निकाल कर उसे मज़ीद डरा नहीं सकता था।
मुझे ये सब rooh के सामने नहीं करना चाहिए था। rooh को वहाँ से भेजकर मुझे उस जानवर को मारना था, लेकिन अब क्या हो सकता है? आज नहीं तो कल तो तुम्हें सब कुछ पता चल ही जाएगा ना। तुम्हें वैसे भी तो सब कुछ पता चल जाएगा, तो फिर क्या हर बार ऐसे डरती रहोगी तुम?
तुम्हें समझना होगा, तुम्हें समझना होगा कि मैं ऐसा ही हूँ और हमेशा ऐसा ही रहूँगा। और अगर तुम ऐसे ही डरती रहोगी तो कैसे गुजारा होगा हमारा? आज जानवर की मौत पर तुम इतनी उदास हो रही हो और जब कल तुम मेरे हाथों कहीं लोग मरते देखोगी तब तुम्हारा क्या हाल होगा? तुम्हें इस सब के लिए तैयार रहना होगा। लेकिन अगर तुम मुझसे दूर होगी तो नहीं, मैं तुम्हें मुझसे दूर नहीं होने दूंगा। नहीं, मैं तुम्हें ये सब कुछ नहीं बताऊंगा। फिर भी पता चल गया तो तो मैं तुम्हें कभी खुद से दूर नहीं जाने दूंगा। फ़िलहाल सब कुछ ठीक है, सब कुछ नॉर्मल है, तुम्हें कुछ भी नहीं पता और मैं कुछ भी पता नहीं चलने दूंगा।
अपने आप को रिलैक्स करते हुए बोला, लेकिन एक अजीब सी वहशत थी जो अंदर तक जा चुकी थी। वो सिर्फ एक जानवर था जो रूह जान ले सकता था। वो अभी तक नीचे सोफे पर बैठा अपने कमरे का बंद दरवाज़ा दिख रहा था। वो उठा और बाहर गाड़ी से आकर अपना सामान निकाला। उसने आज rooh के लिए बहुत सारी शॉपिंग की थी, जिसकी वजह से उसे इतना वक्त लग गया। वो सारा सामान लेकर अंदर आया और वहाँ से अपने लिए एक सूट निकाल कर अपने गंदे खून आलूदा कपड़े उतारे, बाथ लेकर फ्रेश हुआ ताकि जिस्म से उस गंदे जानवर के जिस्म के खून की बदबू ख़त्म हो। अब उसका इरादा rooh को मनाने का था।
मुझसे रूठ कर गई है।
लेकिन yaram फ़र्क नहीं कर पाया था कि वो उससे रूठ कर नहीं बल्कि डर कर दूर हुई है। yaram ने सबसे पहले किचन में आकर खाना निकाला जो कि वो अपने साथ लाया था। उसे पता था अब तक तो rooh को बहुत सख्त भूख लगी होगी। सुबह भी बहुत हल्का फुल्का नाश्ता किया था उसने। कमरे तक आया और दरवाज़ा खटखटाया। दरवाज़ा पहले से ही खुला हुआ था, यानी कि जो तब से yaram समझ रहा था कि वो उससे नाराज़ है, अंदर से दरवाज़ा लॉक करके बैठी है, वो उसकी गलतफहमी थी। वो अंदर आया तो वो बेड के पास ज़मीन पर बैठी, अपने घुटनों के गिर्द हाथ बांधे, घुटनों पर सर रखे शायद रो रही थी। वो उसके करीब आकर बैठ गया।
rooh, मैं जानता हूँ मेरी जान, आज जो कुछ भी हुआ वो बहुत गलत था। मैं भी डर गया था, लेकिन उस जानवर से नहीं, तुम्हें खोने से। तुम्हें अंदाज़ा भी नहीं है कि मैं तुमसे कितना प्यार करता हूँ। इधर देखो, मेरी तरफ।
उससे rooh को अपनी तरफ करते हुए कहा, जो गुस्से से दोबारा मुंह फेर गई।
तुम्हारे अलावा कोई नहीं है मेरा। अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो क्या होता मेरा? मैं तो जीते जी मर जाता ना।
yaram प्लीज़ ऐसी बातें मत करें। वो जो उससे मुंह फेरे दूसरी तरफ देख रही थी, उसके ऐसा बोलने पर तड़प कर उसकी तरफ हुई।
तो फिर क्या करूं rooh, मैं अपनी ज़िंदगी तुम्हारे बगैर सोच भी नहीं सकता। और तुम्हें किसने कहा था बाहर जाने के लिए? हाँ, मना करके गया था, फिर क्यों गई तुम बाहर?
वो उससे पूछने लगा।
yaram, मुझे लगा बाहर कोई आदमी है, शायद इस तरफ रास्ता भटक गया है, मैं तो सिर्फ उसे रास्ता बताने जा रही थी। वो मासूमियत से सूसूं करती बोली।
तुम्हें एक खतरनाक जानवर कोई आदमी लग रहा था?
yaram को यकीन नहीं आ रहा था कि वो इतनी बेवकूफ़ है। पीछे से तो आदमी ही लग रहा था, ना जाने वो कौन सी मखलूक थी। और तो और वो दो पैरों पे चल रही थी, जानवर तो चार पैरों पे चलते हैं ना। उसकी सूसू अब भी जारी थी, जिस पर yaram के डिम्पल नुमाया हुए, जो वो जल्दी से छुपा गया, ये ना हो कि rooh बुरा मान जाए।
वैसे तुम्हें खुद यहाँ का रास्ता पता है जो उस बेचारे आदमी, मेरा मतलब है उस दो पैर वाले जानवर को बताने जा रही थी। ये इंसानियत के जोश में ये बात सूझी ही नहीं।
yaram अब उसकी क्लास ले रहा था। ये बात मैंने वाकई उस वक्त नहीं सोची थी। उसे शर्मिंदगी से अपनी गलती कबूल की।
अब भी डर लग रहा है?
वो उसके करीब बाजुओं का घेरा बनाते हुए बोला, yaram आपने उसके साथ ऐसा क्यों किया? मुझे उससे ज़्यादा आपसे डर लग रहा था। आप कर क्या रहे थे? yaram आपको हो क्या गया था उस वक्त? पता है उस वक्त आप मेरे yaram बिल्कुल नहीं लग रहे थे, ऐसा लग रहा था जैसे कोई और इंसान है। वो जो उसके गुस्से और बेरहमी की वजह से उससे दूर हुई थी, उसमें अपना पुराना yaram देखकर फिर से उसे करीब आ गई और उसके सीने पर सर रख के पूछने लगी,
तुम नहीं जानती rooh, वो बहुत खतरनाक जानवर था, तुम्हारी सोच से ज़्यादा खतरनाक। अगर मैं उसे ठीक से नहीं मारता तो वो हमारे लिए मज़ीद खतरनाक हो सकता था।
उसे प्यार से अपनी बातों में फिसला रहा था।
तुम्हें पता है वो एक बर्फानी सूर था। वो इंसानों की तरह इसलिए चलता है क्योंकि उसकी कमर की हड्डी बिल्कुल सीधी होती है, इंसानों की तरह। लेकिन मुझे ये बात समझाओ कि तुम्हें वो इंसान क्यों लगा? मतलब तुम्हें कैसे लगा कि वो इंसान है?
yaram अपनी हंसी छुपाए पूछने लगा, आप मेरा मजाक उड़ा रहे हैं? तूने रूठते हुए कहा।
बिल्कुल नहीं मेरी जान, मैं तो बस पूछ रहा हूँ। इतना खतरनाक जानवर जो पीछे से भी इतना बुरा लगता है।
yaram को अपनी हंसी रोकना मुश्किल लग रहा था। सबसे उसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। वो नहीं लग रहा था, मुझे लगा उससे कोई जंपर पहना हुआ है जैसे आम इंसान पहन के चलते हैं। अब वहाँ होटल में कितने लोग थे जो इस तरह की जैकेट पहने हुए थे। मुझे लगा उसे सर्दी से बचने के लिए इस तरह से अपने आप को ड्रेसअप किया हुआ है। rooh ने उसकी बात काटते हुए मुंह बनाकर कहा और कब से अपनी हंसी रोके yaram का चेहरा सुर्ख हो चुका था, मज़ीद अपना कहकर रोक न सका।
अच्छा दफ़ा करो उसे, जो होना था हो चुका है, अब खाना खाओ।
वो हंसते हुए उसे खाने की तरफ मुतवज्जा करने लगा। सफ़र की वजह से yaram काफ़ी थका हुआ लग रहा था। वो rooh के लिए काफ़ी सारी शॉपिंग करके लाया था। rooh को उनमें से भी कम ही चीज़ें पसंद आई थीं, जिसे देखते हुए उसे एक बार फिर से वही जानवर याद आ गया। yaram वापस चलते हैं, मुझे यहाँ नहीं रहना। वो उससे करीब बेड पर बैठते हुए बोली।
बस पाँच दिन और हम वापस चलेंगे।
yaram ने उसे अपने करीब करते हुए उसका सर अपने सीने पर रखा।
नहीं yaram, मुझे यहाँ नहीं रहना, प्लीज़ वापस चलें, हम यहाँ नहीं रहेंगे। yaram उसका डर बहुत अच्छे तरीके से समझ रहा था। वो अभी तक उस जानवर से डरी हुई थी या शायद उससे।
अब वो जानवर वापस नहीं आएगा।
yaram ने उसे समझाने की कोशिश की। yaram, हम अगले साल अपने बच्चे भी यहाँ नहीं लाएंगे। अचानक उसके कंधे से सर उठाकर मासूमियत से बोली तो yaram मुस्कुराए बिना ना रह सका। मेरा मतलब है कितनी खतरनाक जगह है ये। उसे yaram की मुस्कुराहट देखे बिना दोबारा उसके सीने पर अपना सर रख दिया। हमारे बच्चे डर जाएंगे। rooh का अंदाज बिल्कुल किसी बूढ़ी माँ की तरह था जो अपने बच्चों की हिफाजत के लिए कुछ भी कर सकती है।
ओके जान, हम यहाँ नहीं आएंगे दोबारा। आखिर हमारे बच्चों का सवाल है।
yaram के डिम्पल गहरे हो रहे थे। yaram के कहने पर rooh ने उसके चेहरे की मुस्कुराहट देखी, फिर शर्मा कर उसके सीने में सर छुपा गई। मेरा वो मतलब नहीं था, वो मिनमिनाई। yaram, आपके हाथ में दोपहर में वो जो छड़ी थी वो कहाँ है? rooh के सवाल पर उसे देखने लगा।
मेरे पास ही है, तुम क्यों पूछ रही हो?
मैंने वैसी ही छड़ी किसी और के पास भी देखी है, पता नहीं किसके पास। दिखाएं मुझे, वो मैं याद करने की कोशिश करूं।
छोड़ो यार, तुमने किसके पास देख ली, फिलहाल तो मेरे बारे में सोचो।
yaram ने उसे अपने मज़ीद करीब करते हुए कहा। इससे पहले कि वो कुछ और कहती, उसके लबों पर अपने होंठ रख चुका था। इस वक्त वो सिर्फ अपने और rooh के बारे में बात करना चाहता था, किसी छुरी या चाकू के बारे में नहीं। रात का ना जाने कौन सा पहर था। rooh की आंख खुल गई। yaram उसके साथ गहरी नींद में था। नींद में भी उसे rooh के गिर्द अपना घेरा बनाए रखा था, जैसे कोई छोटा सा बच्चा अपना कोई अजीज़ खिलौना अपने पास रखकर सोता है। दोपहर में भी वो काफ़ी देर तक सोती रही। मज़ीद लेटे रहना rooh को मुश्किल लगा। उठकर खिड़की की तरफ आई। दिन का मंजर अब भी उसके सामने था। दिन के बारे में सोचकर एक बार फिर से खौफ ने उसे गिर्द हसार बना लिया। इस जगह उसने दोपहर को वो इंसान नुमा जानवर देखा था। बर्फ़ की सफ़ेदी और घर के अंदर से सारे लाइट ऑन होने की वजह से भी बाहर काफ़ी रोशनी लग रही थी। उससे बाहर उसी जगह पर देखा जहां दोपहर को yaram ने उस जानवर को मारा था। इस वक्त वहाँ उसी नस्ल के बहुत सारे जानवर थे। उसने देखा वो सारे जानवर वहाँ पे उस मुर्दा जानवर का गोश्त नोच नोच कर खा रहे थे। कोई कैसे अपनी ही नस्ल को इस तरह से खा सकता है? या अल्लाह, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें इस नस्ल में नहीं बनाया। लेकिन क्या हम में और उनमें कोई फ़र्क है? क्या हम लायक हैं अशरफुल मखलूक़ात कहलाने के? अल्लाह ने हमें अकल दी है, शऊर दिया है, सही और गलत की पहचान दी, लेकिन आज भी ऐसे लोग हैं जो अपने ही रिश्तेदारों का खून चूस रहे हैं। खून चूसने का मतलब ये नहीं है कि वो उनके साथ कोई दरिंदगी नुमा काम कर रहे हैं, बल्कि जिस तरह से वो उनकी दौलत को हथियाने की कोशिश करते हैं, उनकी लाइफस्टाइल को अपना रहे हैं, उनकी जगह हासिल करना चाहते हैं, उनके मुकाम को छीनना चाहते हैं।
हाँ, कोई फ़र्क नहीं है उनमें और हम में। हमारी इस अकल और शऊर रखने वाली कौम और इंसान नुमा ये जानवर बिल्कुल एक जैसे हैं। बस फ़र्क इतना है कि वो अपनी जैसी मुर्दा नस्ल को खाते हैं, पर हम इंसान ज़िंदा को ऐसे नोचते हैं। yaram के लाख कहने के बावजूद वो ना मानी तो yaram वापस चला आया और rooh की ज़िद की वजह से इस वक्त वो दोनों एयरपोर्ट पर बैठे हुए थे। yaram उससे आगे पीछे की बातें कर रहा था, जबकि rooh का ध्यान सामने बैठे उस आदमी की तरफ था। yaram ने दो तीन बार उसे नोटिस किया।
rooh, वो बहुत हैंडसम है क्या?
yaram ने चलकर पूछा। कौन? rooh ने कहा।
वो आदमी जिसे आंखें फाड़े देख रही हो।
yaram ने दांत पीस कर कहा था। मुझे क्या पता होगा प्यारा, मैं तो उसकी गोद में बैठी डॉगी को देख रही हूँ। देखिए ना कितना प्यारा है, क्यूट सा। आप तो कहते थे कि इस मुल्क में लोग जानवर नहीं पालते। rooh ने yaram का ध्यान छोटे से कुत्ते की तरफ किया।
rooh, ये एयरपोर्ट है, यहाँ पर दुनिया के बहुत सारे लोग हैं और ये कुत्ता अगर इस आदमी का है भी तो ये इस मुल्क का नहीं है और वो छोटा और प्यारा सा नहीं है, बहुत तेज़ और ज़हीन किस्म की नस्ल है ये। ये सिर्फ दिखने में छोटे होते हैं और वो जितना क्यूट सा लग रहा है ना, बिल्कुल भी क्यूट नहीं, बहुत ख़तरनाक है। ये सिर्फ अपने मालिक से वफादार होते हैं।
yaram ने तफसील से बताया, मगर rooh का उसकी तरफ पसंदीदगी से देखना उसे अच्छा नहीं लग रहा था। rooh के प्यार पर सिर्फ उसका हक था, चाहे वो छोटा सा जानवर ही क्यों ना हो। yaram प्लीज़ जाइए ना, इस आदमी से पूछे क्या वो डॉगी हमें देगा?
rooh, दिमाग ख़राब हो गया है तुम्हारा। मैं किसी आदमी से उसका पालतू जानवर क्यों मांगने लगा?
yaram ने इनकार करते हुए कहा। yaram, आप तो कहते थे कि आप मुझसे बहुत प्यार करते हैं। rooh को अचानक ही उसका प्यार याद आ गया।
rooh, मेरी जान, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, मगर इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि मैं लोगों से उनके कुत्ते मांगता फिरूं। और तुम्हें क्या लगता है वो आदमी अपना कुत्ता हंसी खुशी तुम्हें दे देगा? बेचारे ने बहुत मेहनत से पाला होगा उसे।
yaram ने बात ख़त्म करना चाहिए। कहाँ पाला है, इतना छोटा तो है। वो पालूंगी मैं, अगर आप उसको यहाँ ले आएंगे तो। एक बार पूछने में क्या हर्ज है? आप मेरे लिए लिपस्टिक नहीं लाए थे। rooh को अचानक ही याद आ गया कि शॉपिंग की चीज़ों के बीच में लिपस्टिक नहीं थी। rooh अब मुंह फुलाकर बैठ गई तो yaram को मजबूरन उठना पड़ा। उसको ज़्यादा देखकर एक्साइटमेंट से चेहरा उसकी तरफ किया। बेस्ट ऑफ लक दोनों हाथों के अंगूठे दिखाते हुए कहा। प्लीज़ इस आदमी को मना के डॉगी ले आइएगा। yaram ने एक नज़र अपनी बेवकूफ़ बीवी को देखा और फिर उठकर उस आदमी की तरफ चल दिया। अब Dubai का डॉन लोगों से कुत्ते मांगता फिरेगा।
Can I talk to you sir?
yaram ने आदमी के करीब बैठते हुए कहा।
Oh yes, what do you want to say?
आदमी ने मुस्कुराते हुए कहा। उसके लबो लहजे से लग रहा था कि वो urdu में बात कर सकता है।
My wife has liked your dog so much and now she is insisting that I get her this dog.
आदमी ने पहले मुस्कुराते हुए उसकी बात सुनी, लेकिन बात मुकम्मल होने के बाद उसकी मुस्कुराहट भी ख़त्म हो गई।
No sir, this dog is my pet. I don't want to give it. I am sorry. It's like my children. It's been with me for a long time.
आदमी ने इनकार करते हुए कहा।
See, I want this dog. You can take whatever you want at any cost. I will give you as much money as you want. My wife has very fondly asked me and I can't avoid any of these things. She wants this dog and she should get it. I love my wife dearly.
Yaram अब भी उसे मनाने की कोशिश कर रहा था, जबकि उसका दिल चाह रहा था अपने पीछे की जेब से ब्लेड निकालकर उसकी गर्दन काटे और वो कुत्ता rooh को दे दे।
You can ask me anything in this world instead. I am ready to give you anything. I am willing to give you 25,000 dirham for this dog. I think this price is enough for this dog.
आदमी बेयकीनी से आंखें फाड़े उसे देख रहा था।
तुम्हारी इंडियन करेंसी में ये एक करोड़ से ऊपर होगा।
यारम ने उसके हाथ में उसके कार्ड देखते हुए कहा, जहाँ राकेश मल्होत्रा लिखा था।
तुम्हारा दिमाग ख़राब है। तुम एक छोटे से कुत्ते के लिए इतने पैसे देने को तैयार हो।
वो आदमी भी अब उससे उसी की ज़ुबान में बात करने लगा।
हाँ, मैं तुम्हें इस कुत्ते के लिए मुंह मांगी रकम देने को तैयार हूँ। अगर ये कम है तो और देने को तैयार हूँ। मुझे मेरी बीवी को ये कुत्ता तोहफे में देना है।
यारम ने उसकी गोद में कुत्ता देखते हुए कहा।
तुम्हें पता है, मुझे इस दुनिया में बस यही एक जानवर अच्छा नहीं लगता, लेकिन मेरी बीवी को ये बहुत पसंद आया है। तुम ये मुझे दो, बदले में अपनी ज़िंदगी संवार लो। This is a golden chance for you, you can change your life.
Yaram ने बात ख़त्म करना चाहिए, मौके से फ़ायदा उठाना चाहिए। यारम ने सोचते हुए देखकर कहा।
मैं तीस हज़ार धर्म लूँगा।
वो काफ़ी देर सोचने के बाद बोला तो यारम के डिम्पल नुमाया हुए।
तुम्ही ने तो कहा मौके से फ़ायदा उठाना चाहिए।
उसको हंसता देखकर वो आदमी जल्दी से बोला।
हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं।
यारम ने अपनी जेब से चेकबुक निकालते हुए कहा।
थैंक यू सो मच. तुम्हारी वजह से मेरी बीवी मुझसे नाराज़ नहीं होगी।
यारम ने चेक साइन करते हुए कहा।
या तो तुम्हारे पास बहुत पैसा है या तुम अपनी बीवी से बहुत प्यार करते हो।
आदमी ने चेक थामते हुए कहा।
अगर तुम सीधे तरीके से मेरे मतलब है पैसा लेकर ये कुत्ता मुझे नहीं देते तो मैं तुम्हें मार कर ले जाता। अब तुम खुद ही अंदाज़ा लगा लो कि मैं अपनी बीवी से कितना प्यार करता हूँ।
यारम कुत्ते की रस्सी पकड़कर उसे खींचता हुआ अपने साथ ले गया।